नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने बिहार विधानसभा में जनसंख्या नियंत्रण और साथ ही सेक्स एजुकेशन पर बातचीत करते हुए जिस तरीके का बयान दिया है, उसने महिलाओं को शर्मसार किया है और इससे न सिर्फ राजनीतिक बवाल शुरू हो गया है बल्कि देश भर में महिलाओं और पुरुषों का गुस्सा जो है वो सातवें आसमान पर है। लेकिन इन सब के बीच अब Congress पार्टी के नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने nitish kumar के बयान की निंदा करते हुए ये कहा है कि भारतीय संस्कृति, सभ्यता और नारी अस्मिता के विरुद्ध है nitish kumar का बयान और इस पर india alliance को अपनी जो भी राय हो वो स्पष्ट करनी चाहिए। क्योंकि nitish kumar ने जो बयान दिया है, जो कि बिहार के मुख्यमंत्री हैं और जेडीयू के अध्यक्ष हैं और जेडीयू वो पार्टी है जो कि india alliance का हिस्सा है, तो ऐसे में अब आचार्य प्रमोद कृष्णम ने ये मांग की है कि nitish kumar का बयान भारतीय संस्कृति, सभ्यता और नारी अस्मिता के विरुद्ध है। इस बयान के खिलाफ INDI alliance को अपनी राय स्पष्ट करनी चाहिए, ये साफ तौर पर आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा है। तो एक बार फिर से आचार्य प्रमोद कृष्णम ने पार्टी को आईना दिखाने का काम किया है, क्योंकि जिस तरीके से nitish kumar ने ये बयान दिया है, जिस तरीके से उन्होंने दरअसल जनसंख्या नियंत्रण पर बात करते हुए कहीं ना कहीं महिलाओं को जनसंख्या बढ़ रही है उसके लिए जिम्मेदार ठहराया और जिस तरीके का बयान दिया, जाहिर तौर पर मैं आपको कैमरे पर यह बता भी नहीं सकती हूं कि nitish kumar ने किस तरह का ये बयान दिया है, लेकिन जाहिर तौर पर लोगों का गुस्सा उनके इस बयान के बाद काफी ज्यादा बढ़ गया है। nitish kumar ने माफी मांगी है, लेकिन माफी काफी नहीं है, ये लगातार देश की जनता कह रही है। PM Modi ने ये कहा कि दरअसल जो INDI alliance के नेता झंडा लेकर घूम रहे हैं, जो देश की वर्तमान सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए भांति भांति का खेल खेल रहे हैं, वो INDI alliance के नेता ने विधानसभा के अंदर जिस सभा में दरअसल माता बहनें मौजूद थी, कोई कल्पना नहीं कर सकता ऐसी भाषा में गंदी बातें की हैं। अश्लीलता कहीं ना कहीं एक तरीके से परोसी है। कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि लोकतंत्र का मंदिर है, लेकिन उस मंदिर में किस तरीके से आ, कहीं ना कहीं भाषा को तार-तार किया गया है, किस तरीके से महिला के सम्मान को ठेस पहुंचाई गई है और उसका असर ये हुआ है कि वहां पर मौजूद जो BJP की लीडर थी वो nitish kumar के इस बयान को सुनकर रो पड़ी। उन्होंने कहा कि मुझे आज बेहद शर्म महसूस हो रही है कि nitish kumar ने इस तरीके से महिलाओं और पुरुषों का अपमान किया है, खासतौर पर महिलाओं के लिए उन्होंने जो कुछ भी कहा। और यही वजह है कि INDI alliance के नेता इस पर या तो चुप्पी साधे हुए हैं, वो महिलाएं जो महिला सशक्तिकरण का झंडा लेकर घूमती हैं, फिर चाहे वो प्रियंका चतुर्वेदी हो, फिर चाहे वो आम आदमी पार्टी की आतिशी हो, प्रियंका गांधी वाड्रा हो, लड़की हूं लड़ सकती हूं, लेकिन सब चुप्पी साधे हुए हैं। लेकिन अब Congress पार्टी के नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने nitish kumar के बयान की निंदा करते हुए ये लिखा है कि बिहार के मुख्यमंत्री के द्वारा सदन के पटल पर दिया गया भाषण बेहद आपत्तिजनक, असभ्य, अमर्यादित और असंवेदनशील है। और INDI alliance की इस पर क्या राय है? क्या INDI alliance इस पूरे बयान को लेकर nitish kumar के साथ है या नहीं है, ये राय स्पष्ट करें। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि या तो INDI alliance में जो 26 राजनीतिक दल हैं वो उस पूरे बयान पर या तो चुप्पी साधे हुए हैं या सिर्फ ये कह रहे हैं कि nitish kumar ने माफी मांग ली है। लेकिन प्रदेश की जनता, देश की जनता ये मांग कर रही है कि माफी काफी नहीं है। nitish kumar एक बार की नहीं, ना जाने कितनी बार वो प्रदेश के मुख्यमंत्री बन चुके हैं और एक मुख्यमंत्री का विधानसभा में इस तरीके का बयान देना, इस तरीके से सेक्स एजुकेशन का हवाला देकर इस तरीके की अभद्र टिप्पणी करना, इस तरीके के अश्लीलता परोसना, ये आखिर कहां तक जायज है, ये सवाल लगातार पूछा जा रहा है। लेकिन अब nitish kumar के साथ साथ विपक्षी गठबंधन में शामिल वो तमाम जो 25 दल हैं वो भी अब कहीं ना कहीं निशाने पर आ चुके हैं, क्योंकि तमाम जो महिला नेता हैं INDI alliance की, जो कि, आ, BJP, आ, पर आरोप लगाती हैं कि महिला सुरक्षा, आ, के नाम पर BJP सिर्फ वादे करती है, कुछ काम नहीं करती है, महिला सशक्तिकरण की बात करके वो कहीं ना कहीं वोट बैंक बटोरने की कोशिश, लेकिन यहां पर nitish kumar के बयान की निंदा तक नहीं हो रही है। ये कहीं ना कहीं बड़ा सवाल अब लगातार उठ रहा है और यही वजह है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी अपने बयान में INDI alliance को घेरा है और ये कहा है कि गठबंधन का एक भी नेता माता बहनों पर दिए गए बयान के खिलाफ एक शब्द बोलने के लिए तैयार नहीं है। वो आपका भला क्या कर सकते हैं? कैसा दुर्भाग्य आया है, कितने नीचे गिरोगे, दुनिया में देश की बेइज्जती करा रहे हो, आपके सम्मान के लिए जो हो सकता है वो मैं करूंगा। ये भरी जनसभा में प्रधानमंत्री Narendra Modi की ओर से कहा गया है। तो जैसा कि मैंने बताया कि लगातार चाहे वो BJP की तमाम महिला लीडर्स हों, फिर चाहे वो BJP के तमाम नेता हों, वो ये मांग कर रहे हैं कि nitish kumar तुरंत इस्तीफा दें। इस्तीफा जब तक nitish kumar नहीं देंगे वो लगातार इस तरीके का प्रोटेस्ट करेंगे। राजधानी पटना से लेकर बिहार की, देश की राजधानी दिल्ली तक ये लगातार विरोध प्रदर्शन का दौर nitish kumar, जो कि बिहार के मुख्यमंत्री हैं, उनके खिलाफ चल रहा है। और कहीं ना कहीं लोग ये भी कह रहे हैं कि nitish kumar महिलाओं की सुरक्षा को लेकर या महिलाओं के सम्मान को लेकर, महिला सशक्तिकरण को लेकर कितने संवेदनशील हैं, ये उनके बयान से साफ जाहिर होता है कि आखिर बिहार में महिलाओं की सुरक्षा क्या होगी। अगर सरेआम खुलेआम इस तरीके का मजाक महिलाओं का बनाया जा रहा है, अगर इस तरीके की बातें कही जा रही हैं, अगर इस तरीके की अश्लील टिप्पणी जो है वो nitish kumar कर रहे हैं, तो जाहिर तौर पर शब्दों का चयन बेहतर हो सकता था, एक मर्यादित ढंग से वो ये बात बोल सकते थे, लेकिन nitish kumar ने ये नहीं चुना। nitish kumar ने जिस शब्दों का इस्तेमाल किया, जिस भाषा का इस्तेमाल किया, उसको लेकर अब वो अपनों के बीच घिर चुके हैं, क्योंकि BJP लगातार हमला बोल रही है। लेकिन इसी के साथ-साथ अब Acharya Pramod Krishnam ने तमाम india alliance के जो नेता हैं, फिर चाहे वो महिला नेता हो, फिर चाहे वो पुरुष नेता हो, तमाम लोगों को घेरा है और ये मांग की है कि india alliance अब इस पर स्पष्टीकरण दे, क्योंकि पहले से ही india alliance में फूट पड़ी हुई है। लेकिन अब ये एक ऐसा बयान है जो कि अमर्यादित है, जो कि असंवेदनशील है, बेहद आपत्तिजनक है और ये सदन के पटल पर दिया गया भाषण है जिसे जनता बर्दाश्त नहीं करने वाली है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।